तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Paytm के शेयर के बारे में। अभी आपके सामने इसका मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट है और जैसा कि आप देख सकते हैं, जब से इसकी लिस्टिंग हुई है तब से शेयर में भारी गिरावट है। फिर 2022 के मार्च में इसने थोड़ा सा सपोर्ट लेके ऊपर गया, उसके बाद फिर से गिरावट आई 22 के एंड तक, फिर 23 की शुरुआत से धीरे धीरे आप देख रहे हैं ग्रो कर रहा है, उसके बाद फिर अभी इस शेयर में गिरावट है। और ऐसा लगता है कि अगर गिरावट जारी रही तो ये अपने 52 वीक लो के पास फिर से आ सकता है। अब चलिए डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पे देख लेते हैं इसका 52 वीक लो कौन सा पॉइंट है और इसका रीसेंट सपोर्ट कहाँ पे शो कर रहा है। तो देखिए पूरे एक साल का चार्ट अभी आपके सामने है और जो मुझे यहाँ पे लो पॉइंट दिख रहा है एक साल पहले, वो दिख रहा है यहाँ पे साढ़े चार सौ के आसपास और करंटली शेयर 635 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। और अगर आप ध्यान से देखें 600 के लेवल से ये बार बार वापस ऊपर जा रहा है, मतलब इसका रीसेंट सपोर्ट 600 का है। मंथली, डेली और वीकली तीनों टाइम फ्रेम पे ही इसकी आरएसआई वीक है। फाइनेंशियल्स की बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर इसका रेवेन्यू तो ग्रो कर रहा है, लेकिन इसका नेट प्रॉफिट माइनस में है। इस वजह से आप देख सकते हैं जब से शेयर लिस्ट हुआ है इसके शेयर में गिरावट जारी है और लोअर लेवल्स पे ही बॉटम पे आके शेयर थोड़ा सा बाउंस बैक देता है, फिर से नीचे आ जाता है। पिछले कुछ दिनों से इसमें अच्छी वॉल्यूम्स दिख रही हैं, तो short term में इसमें एक बाउंस बैक की उम्मीद कर सकते हैं। तो पाँच सौ पचानवे के लेवल को एज अ स्टॉप लॉस आप लेके चल सकते हैं और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी आपको इसमें बाय नहीं करनी है, पार्शियल क्वांटिटी यहाँ पे बाय करें। अगर फर्दर ये 600 के लेवल को तोड़ता है और आपका स्टॉप लॉस भी हिट करता है तो बाकी की क्वांटिटी नीचे के support levels पे बाय करके एवरेज कर सकते हैं। ये मेरा टेक्निकल व्यू था Paytm पे। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है, हमारी तरफ से कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर और इसी तरह के टेक्निकल एनालिसिस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.